पेट की कुछ बीमारियां हैं, जैसे पेट खराब है, दस्त हो गए हैं, बार बार आपको टाइलेट जाना पड़ता है, तो इसकी सबसे अच्छी दवाद जीरा, आदा चंबर जीरा चबाटे खालो, पीछे से गुल्बुना पाने के, तो दस्त एक कम बजो जाते हैं, एक ही खुराब जाते हैं, और जो बहुत जादा दस्त हों, हर दो मिनट में आपको टाइलेट जाना पड़ता है, तो आदा कब कच्छा दूट ले लो, बिना गरनी किया हुआ, और उसमें नीबू डाले के जल्दी से पीड़, नीबू डालोगे ना दूट फट जाएगा, फटन इसे पहले पीना, और एक ही खुराब लेना, बस इतने में ही खतरनाक दस्त ठीक हो जाते हैं, एक ही खुराब, और एक दवा बताना चाहता हूँ, दस्त ठीक, ये जो बेल पत्र पर फल लगता है ना, बेल का फल, उसका जो गूदा होता है, वो आप चबा के खालो, पीचे थोड़ा पानी पिलो, ये भी दस्त ठीक कर देए, बेल का पाउडर बेल का बनता है बजार में, वो आप एक चमच पाउडर बुंग के पानी में पीलो, ये भी दस्त ठीक कर देए, पेट अगर आपका साफ नहीं होता, कबजियत रहती है, तो इसकी सबसे अच्छी दवा ह अजवाइन, अजवाइन आप जाते है घर में, इसको गुड़ में मिला के चबा के खाओ, और पीछे से गरम पानी बीलो, तो पेट तुरंक साफ होता है, रात को खाते सो जाओ, सुबह उटते ही पेट साफ होता है, और ये अच्छी दवा है पेट साफ करने के लिए, ये जो हता है ये तृफला चून, हर बहुड़ा आंगले से बलता है तृफला, एक चमिस तृफला चून ले लो पानी के साफ, रात को सोते साफ, पेट साफ को, और कुछ पेट से जोड़ी दो-तिंग खराब बीमारिया हैं, जैसे बवासी, पाइल्स, हैमरोइड्स, में अच्छी दवा है, मूली का रस, एक कप मूली का रस भी हो, खाना खाने के बाद, जो तहर हो, या सबी, शाम को मत की, मूली का रस भी हो, खाने के बाद, एक कप, तो हर तरह का बवासी ठीक होता है, बलंदर ठीक होता है, फिस्चुला फिशर ठीक हो, अनार का रस भी हो विदेश से आई हुई चिकितसा पद्विती के तंत्र को ऐसे ही उखाड के फैकना है जैसे इस्ट इंडिया कंपोनी को उखाड के फैका था